हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil Study में। आज के इस वीडियो में हम लोग इस सवाल को हल करेंगे। सवाल है, छः Anko Ki Sabse Badi और सबसे छोटी संख्या लिखिए। तो जब भी हम बड़ी संख्या और छोटी संख्या लिखेंगे तो बड़ी संख्या में आपको नौ ध्यान रखना है और छोटी संख्या में जीरो को ध्यान रखना है। तो देखिए इसका हल। पहले हमें बड़ी संख्या लिखना है, बड़ी संख्या, फिर लिखना है छोटी संख्या। तो जब भी बड़ी संख्या लिखना हो तो पहले हम नौ लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, हमें कितने अंकों की संख्या लिखना है, छः अंकों की। तो यहाँ पर एक नौ है, यानी ये एक अंकों की बड़ी संख्या है। तो यहाँ पर हमें छः अंक पुराना है तो हम छः बार नौ को लिखेंगे। एक बार हो गया, अब पाँच बार लिखेंगे तो होगा दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे होगा छः अंकों की बड़ी संख्या, ठीक है। अब देखिए छोटी संख्या में, तो छोटी संख्या में आपको क्या ध्यान रखना है, जीरो ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमें छः अंकों की छोटी संख्या लिखना है। तो एक आ गया, फिर एक जीरो लगाएंगे दो संख्या का, फिर तीन जीरो लगाएंगे तीन संख्या का, चार जीरो लगाएंगे, पाँच जीरो लगाएंगे तो पाँच अंकों की छोटी संख्या हो गई। अब ध्यान दीजिए, हमें छः पुराना है तो यहाँ पर हम एक और जीरो नहीं लिखेंगे, यहाँ पर हम एक लिखेंगे। हम सिर्फ जीरो जीरो लिखेंगे तो इसका मतलब कुछ नहीं होता है। एक के साथ हम जीरो लिखेंगे, एक को मिलाकर छः अंक पुराना है। तो देखिए छः अंक हुआ कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः। तो छोटी संख्या कितना हुआ छः अंकों का, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। तो एक लाख जो है दोस्तों छः अंकों की सबसे छोटी संख्या है। तो ये जो है प्लस में है। अब हमें यदि माइनस में बताना हो कि नौ लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे फिर माइनस एक लाख, इसमें से छोटी और बड़ी संख्या कौन है। तो माइनस वाली संख्या में दोस्तों उल्टा होता है। माइनस वाली संख्या में जो दिखता है ना वो नहीं होता है। यानी माइनस यहाँ पर नौ लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे है ना, तो ये दिखने में क्या है कि बड़ी संख्या है, लेकिन माइनस में ये जो है छोटी संख्या होगा।
ठीक है, छः अंकों की सबसे छोटी संख्या माइनस में होगा माइनस नौ लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे और माइनस में सबसे बड़ी संख्या होगा माइनस एक लाख। ठीक है, तो आपको ये दोनों याद रखना है। तो आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।